दिन दहाडे इरना गोडा पाटिल अडवेकेट के खतल के बाद गुलबर्गा डिस्टिक बार असोसियेशन के जरी अडवेकेट का प्रोटेस्ट किया गया डिस्टिक के इंचार्ज मिनिस्टर है और यहां दिन दहारे अडवेकेट का खतल होना अफसोस की बात है प्रियांग खरके को चाहिए वो अपनी कॉंग्रेस हुकूमत पर प्रेशर बनाए और अडवेकेट प्रोडेक्शन बिल को लागू करवाएं इरन गोडा पार्टिल की के फैसला लिया है कि कोई भी अडवेकेट इरन गोडा पार्टिल का खतल करने वाले आरोपियों का केस नहीं लड़ेंगे आज फिर एडवेकेट के उपर हमला हुआ उनका खतल हुआ दीन के वक्त ग्यारा बजे यह हमला हुआ बड़े हमारे तमाम एडवेकेट को बड़े अफ्सोस की बात है इसका सब्सक्राइब परolla और और आज एक गडोकेट का खतल होता है ऊपर एडवे 우리 are किया जो ऑडवेकेट चाहे वो पॉलिस के साथ अकर नाइनिस अटी होती तो उसको बचाने के लिए यह खोट काम में आता है और वही पॉलिस आफिसर हार जो है अडुकेट का ऐसा करता है तो बड़े अफ्षोस की बात है बत्रमीजी से पेश आता है उसके लिए हमने बहुत कई दिनों से मुतालेबा किया है कि एडुकेट्स प्रोटेक्शन बिल को पास करना करना चाहिए लेकिन आज तक बीजीपी की हुकुमत चली गई अब कांग्रेस की हुकुमत ताई है वह बिल महाँ पर पेश किया गया है अब लेकिन उसको इंप्लिमेंट करना है उनके पर प्रेशर दालकर एडुकेट्स प्रोटेक्शन बिल को लागो करने के लिए पूरी कोशिश कीजिए यहां पर इरना गोड़ा पॉलिस पाटिल को सुबा में दिन के वाक्त कुछ लोग उसको हमला करते हैं आखिर में उसको फत्तर से उनके सर को चलते हैं तो यह ब गुलबरगा बाहर आसोसेशन पुरा करनाटका स्टेट बाहर एडुकेट्स बिरादरी जो है उनकी रहना गोड़ा की फैमली के साथ है आज मुता आज हम यहां पर एतिजाज करें प्रोटेस्ट करें फिर यह कंटिनियूसली हम बाइकॉट करेंगे मंडे तक हम कोई वहाँ पर काम नहीं करेंगा वह जितने भी आरोपी है वह आरोपी के लिए कोई भी एडुकेट्स कोड के अंदर वकालत नमान नहीं फाइल करेंगे यह फैसला आज गुलबरगा बाहर आसोसेशन के जानी से लिया गया है और आज शाम में पूरे स्टेट के बाहर करन करने वाले हैं किस तरह से हम उसको आगे आने वाले दिनों में प्रोटेस्ट करें और अई बात एडुकेट्स प्रोटेक्शन की बिल की बात है मैं प्रियांक खरगे साब से यहां पर इस्टिक इंचार्ज मिनिस्टर उन से उसारिश करता हूं कि आप जो है गुलुबरगा and free career counselling at MG Road Aadarsh Nagar Kalburgi